नमस्कार दोस्तों, parma Education की यूट्यूब चैनल पे आप सभी भाई बहनों का स्वागत करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज बात करेंगे NCERT के परिवहन और यातायात से सभी प्रश्नों को रखा गया है। आज सिर्फ इन्हीं दोनों पे बात करेंगे, परिवहन से और यातायात से। ये आप लोगों को उच्च सी टेट के उच्च विद्यालय में और यहाँ पे टेट से संबंधित है। तो चलिए सभी प्रश्नों को सॉल्व करते हैं और सभी प्रश्नों को पिक्चर के साथ समझते चलेंगे, क्योंकि हर प्रश्नों को जानना बहुत जरूरी है। और पिक्चर में आप लोगों को थोड़ा धूमिल दिख सकता है क्योंकि क्वालिटी उसकी अच्छी नहीं है पिक्चर की। लेकिन यहाँ पे देख लेते हैं पहला प्रश्न हमारा क्या करा है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हर बार की तरह इस बार भी कहेंगे कि जिन भाई बहनों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल पे नए हैं, तो घंटे के बटन के साथ सब्सक्राइब करना जरूर बनाएं, यहाँ पे करें, ताकि जैसे ही लाइव आ जाए आप लोगों के पास एक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो सब्सक्राइब करना न भूलें, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे पहले प्रश्न से देख लेते हैं। पहला प्रश्न हमारा यहाँ पे क्या कर रहा है, महानगरों में प्रदूषण का प्रमुख स्रोत क्या है। यहाँ पे देखिए प्रमुख स्रोत की बात कर रहा है कि महानगरों में, देखिए एक ग्रामीण एरिया होता है, एक नगर होता है, ठीक है। ग्रामीण एरिया में क्या होता है, आपकी उच्च अक्षर की उच्च स्तर की जो शिक्षा होती है वो उपलब्ध नहीं होती है और वहाँ पे क्या होता है, मेडिकल सामग्री नहीं अच्छे से मिलती है। और यहाँ पे क्या होती है, इस यहाँ इसीलिए क्या करते हैं, ग्रामीण एरिया से लोग प्लान करके अधिकतर गांव यहाँ पे नगरों में प्रवेश करते हैं। तो वहाँ पे जाने के लिए जिस साधन का प्रयोग करते हैं उस साधन से निकलने वाला प्रदूषण को किससे क्या स्रोत है उसे क्या कहा जाता है। तो पहले बार यहाँ पे करा है कि परमाणु संयंत्र, दूसरा करा है कि उद्योग, तीसरा करा है स्वचालित वाहन और चौथा करा है कि कीटनाशक। तो राइट आंसर क्या होगा जल्दी से बताइए कि पहले का राइट आंसर क्या होगा। पहला होगा, दूसरा होगा, तीसरा होगा, चौथा। तो राइट आंसर जो जाएगा यहाँ पे हमारा यहाँ पे तीसरे के साथ जाएगा स्वचालित वाहन, क्योंकि जब तक आप उस पर बैठेंगे नहीं वाहन पे, आप तब तक उसे चालू नहीं करेंगे और जब तक चालू नहीं करेंगे तब तक प्रदूषण का स्तर बढ़ेगा नहीं। तो राइट आंसर जो जाएगा हमारे यहाँ पे तीसरे के साथ जाएगा। और अपने कमेंट जरूर करते चलिए सभी लोग। देख लेते हैं उससे क्या होता है। अगर वहाँ से प्रदूषण अगर निकलता है तो क्या होता है, आपके वायुमंडल में उपस्थित जो गैसें हैं वो और जो उनको प्रभावित करता है, ठीक है। और ओजोन परत को तो अधिक यहाँ पे प्रभावित करता है। जो उत्सर्जित वाहन से जो गैसें हैं वो सूर्य की किरणों को आने में यहाँ पे जो होता है ओजोन परत को क्षय कर देता है, ठीक है, उसमें छिद्र कर देता है, जिसके कारण सूर्य का प्रकाश सीधे सीधे आपके त्वचा पे पड़ते हैं। तो वही आपकी आपको क्या होता है यहाँ पे त्वचा रोग उत्पन्न होता है। और बता दें कि इससे अम्लीय वर्षा भी उत्पन्न होता है, जिसके कारण आपके जो मकान है, धरोहर है, उसके रंग पीले भी पड़ने लगते हैं और नदियों में उनका जो बारिश अम्लीय वर्षा होती है उससे भी प्रभाव पड़ता है, ठीक है। तो जीवन प्रभावित हो जाता है इससे। चलिए देख लेते हैं यहाँ पे, यहाँ पे थोड़ा सा देख लेते हैं इसे भी, क्योंकि जो वाहन है देख सकते हैं कि लाइन से चल रहे हैं और इससे उत्पन्न जो गैसें हैं हमारे वायुमंडल को कितना प्रभावित करते हैं। आने वाले समय में हमें हर वक्त मास्क लगाना पड़ सकता है, ठीक है। तो इसके लिए क्या है, हमें अधिक से अधिक जागरूक होना है और सीएनजी का प्रयोग करना है हमें, ठीक है, जिससे कि अधिक कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन न हो। और बता दें कि इस समय जो लॉकडाउन चल रहा है, लॉकडाउन के कारण क्या हुआ है कि आपका पर्यावरण 80 से 85% तक क्या हो गया है, शुद्ध हो गया है और जो ओजोन परत थी, ओजोन परत की छिद्र थी वो भर गया है, ठीक है। और इसी के कारण आप देख सकते हैं कि इस बार अधिक से अधिक वर्षा भी हो रही है और आप मौसम को भी देख सकते हैं अधिक गर्मी नहीं पड़ी है। तो चलिए देख लेते हैं दूसरा प्रश्न क्या कर रहा है यहाँ पे।
देखिए दूसरा प्रश्न ये करा है, महानगरों में मोटर गाड़ियों की अधिकता के कारण उत्पन्न समस्या क्या है? ध्वनि पर, वायु प्रदूषण, तीसरा ट्रैफिक जाम, चौथा करा है उपयुक्त सभी। तो राइट आंसर क्या होगा? जो मोटर गाड़ियाँ अगर चल रही हैं तो ध्वनि तो अवश्य निकलेंगे, ठीक है। और आप लोगों के जो कान होते हैं, ठीक है, हमारे कान होते हैं वो 1600 गीगाहर्ट्ज़ तक सुनने की प्रेशर करता है, ठीक है। और इससे अधिक अगर सुनाई दी, दिया जाए तो आपके कान क्या होते हैं, आप बहरे हो सकते हैं, यानी जो व्यक्ति सुनता है इससे अधिक की ध्वनि वो बहरा हो सकता है। दिल का मरीज है तो मर भी सकता है। और यहाँ पे वायु प्रदूषण में अगर वायु प्रदूषण बाइक चल रही तो वायु प्रदूषण होना जरूरी है और होगा भी। और यहाँ पे ट्रैफिक जाम तो अवश्य लगेगा, एक स्थान से दूसरे स्थान तक जा रहे हैं, ट्रैफिक लग गया तो आप घंटों तक उसमें बजे रख सकते हैं। तो तीनों हमारा सही है, तो राइट आंसर चौथा हमारा ऑलरेडी सही होगा सभी। चलिए देख लेते हैं यहाँ पे। देखिए वाहनों के चलने के लिए एक रूट बनाया गया है, ठीक है। यहाँ पे देखिए थ्री लाइन फोर लाइन बना हुआ है, ठीक है। इसमें देख सकते हैं एक तरफ जा रहे हैं एक तरफ आ रहे हैं वाहन। इसमें क्या होता है, देखिए ठंडी के वेला में यानी सर्दियों के वेला में क्या होता है, वाहन चलते हैं तो जो प्रदूषण निकलता है तो वो कोहरे के रूप में ले लेता है, ठीक है। और वहाँ पे चलने के लिए क्या होता है, यहाँ पे देखिए लाइटों का प्रयोग किया जा रहा है, लाइट दिन में भी बारे जा सकते हैं, ठीक है। और हेडलाइट भी चलाई चलाई जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्या होता है, अधिक से अधिक प्रदूषण को रोकने के लिए अधिक से अधिक हम लोगों को क्या करना चाहिए, पेड़ पौधे लगाना चाहिए और सीएनजी का प्रयोग करना चाहिए। देखिए यहाँ पे सीएनजी का प्रयोग करने की बात थी और सीएनजी आ भी गया। यहाँ पे देखिए कह रहा है कि मोटर वाहनों से उत्पन्न वायु प्रदूषण पर नियंत्रण के लिए सीएनजी, सीएनजी का फुल फॉर्म बता दें कि क्लीन होगा, नेचुरल होगा, गैस होगा, ठीक है। क्लीन नेचुरल गैस होता है सीएनजी का। और ये क्या करता है, इसमें आइए देख लेते हैं। प्रयोग से यहाँ पे कह रहा है कि पारिस्थितिकी यानी पर्यावरण और यहाँ पे सीएनजी को मैत्रीपूर्ण क्यों कहा जाता है, यानी इनमें घनिष्ठ संबंध है। चलिए देख लेते हैं। यहाँ पे पहला क्या कह रहा है, इसमें हाइड्रोजन अत्यंत कम मात्रा में, नहीं ये गलत है हमारा। यहाँ पे कह रहा है कि इसमें मुख्य घटक एथेन होता है, ये भी गलत है हमारा। और यहाँ पे देखिए चौथा कह रहा है इसमें उपस्थित गैस पूर्णतः रूप से चलित नहीं है। देखिए गैस चलित है तभी तो आपका जो बाइक है चल रहा है, तो ये भी गलत हो गया। और देखिए चौथा हमारा राइट आंसर होगा, यहाँ पे कार्बन मोनोडाइऑक्साइड कम मात्रा में निकलती है तो इससे प्रदूषण हमारा कम होता है, ठीक है। तो यहाँ पे चलिए आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा देख लेते हैं, इसके बारे में जान लेते हैं कि सीएनजी देखिए सबसे पहले सीएनजी हैदराबाद में, ठीक है, हैदराबाद में, हैदराबाद में बसों के द्वारा चलाई गई थी। सीएनजी बस हैदराबाद में केवल ही चलते हैं, अब दिल्ली में भी प्रयोग कर दिया गया है, ठीक है। हैदराबाद में सबसे पहले सीएनजी बसों का निर्माण किया गया था और ये चली चलाई जाती हैं। और इसके लिए यहाँ पे बतौर यहाँ पे क्या है, पेट्रोल पंप की तरह यहाँ पे, यहाँ पे इसके सीएनजी हैंड पंप, पंप भी लगाया गया है, यहाँ पे पंप भी लगाया गया है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, इसमें जो अधिकतर जो बसें सीएनजी के साथ साथ इसमें सोलर पैनल का भी प्रयोग किया जा सकता है, किया गया है। जहाँ पे अगर सीएनजी खत्म हो जा रही है तो इसमें स्टोरेज बैटरी है, ठीक है, इसके ऊपर लगा हुआ है, जिसके कारण क्या होता है कि सोलर पैनल द्वारा जो बैटरी चार्ज है, आपके रास्ते में अगर बैटरी ख़त्म हो रही है, सीएनजी ख़त्म हो गई है, तो आप उससे चलित कर सकते हैं। तो इसके आधार पे जो हमारे प्रधानमंत्री जी हैं, इन्होंने भी इसका शुभ आरंभ किया था, सीएनजी दोपहिया वाहन को यहाँ पे प्रस्तुत किया था, जिसके कारण आप अधिक से अधिक प्रदूषण को नुकसान पहुँच, कम से कम प्रदूषण को नुकसान पहुँचा सकते हैं सीएनजी वाहनों के द्वारा। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने।
चौथे प्रश्न पे देख लेते हैं, चौथा प्रश्न हमारा यहाँ पे क्या कर रहा है, कह रहा है कि स्वचालित वाहन निर्यातक का सबसे अविषालु यहाँ पे धातु प्रदूषक। यहाँ पे देखिए धातु की बात क्या है तो इसमें आपका चुंबक भी आ जाएगा, लोह भी आ जाएगा, आपका स्टील भी आ जाएगा, खनिज पदार्थ भी आ जाएगा। तो इससे संबंधित है, प्रदूषक संबंधित है, किससे? देखिए ऑक्सीजन से, ओजोन से, लेड से या फिर कार्बन डाइऑक्साइड से। देखिए यहाँ पे धातु की बात किया है, ठीक है, धातु प्रदूषक की बात किया है ना कि प्रदूषण। यहाँ पे देखिए प्रदूषक और प्रदूषण में बहुत फर्क होता है, ठीक है। प्रदूषक जो होता है आपके कुछ ऐसे प्रदूषक हैं जो आपके आसपास गंदगियाँ फैलाती हैं, लेकिन जो प्रदूषण होता है वो डायरेक्ट प्रभाव पड़ती है आपके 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 शरीर पे, आपके यहाँ पे पर्यावरण पे। लेकिन जो यहाँ पे प्रदूषक होता है ये धीरे धीरे प्रभाव करता है, ठीक है, ये जली होता है और यहाँ पे प्रदूषक लो में हो सकती है। तो राइट आंसर क्या आ जाएगा हमारा, पहला होगा, दूसरा, तीसरा, चौथा। तो राइट आंसर जो जाएगा यहाँ पे तीसरे के साथ जाएगा लेड। लेड मीन्स होता है आपका लोहा, धातु से संबंधित है। तो आइए इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। देखिए यहाँ पे देखिए धातु और उनकी यौगिक, देखिए इसमें क्या होता है, ये देखिए ये कचड़े हैं, ठीक है, इसके कचड़े हैं। अगर आप इसका उपयोग करने के बाद छोड़ देते हैं तो क्या होता है, ये देखिए यहाँ पे एक चैन बना हुआ है, जिसके कारण क्या होता है कि ये आपस में जुड़ने के साथ साथ इसमें जो इसके जो जुड़ाव हैं वो अलग होने लगते हैं, ठीक है, टूटने लगते हैं और अधिक अधिक जगह बिखर जाते हैं। इससे आपके शरीर पर इस प्रकार से प्रभाव पड़ सकता है कि आप पैर रखते हैं, आप वहाँ पर बैठते हैं तो आपको धंस सकता है, इसके कारण टेटनस, टेटनस भी हो सकता है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अपन यहाँ पे यहाँ पे चौ पाँचवें प्रश्न पे देख लेते हैं। पांचवा प्रश्न क्या कर रहा है, भ्रमण भूमिगत सुरंगों एवं में गैरेज द्वारा, यहाँ पे कह रहा है गैरेज द्वारा स्वास्थ्य के लिए हानिकारक कौन सी गैस वायुमंडल में सर्वाधिक प्रदूषक फैलाती है। तो यहाँ पे देखिए पहला करा है यहाँ पे ओजोन, दूसरा सल्फर डाइऑक्साइड, तीसरा करा है कार्बन मोनोडाइऑक्साइड, चौथा करा है कार्बन डाइऑक्साइड। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा, जल्दी से बताइए कि राइट आंसर हमारा यहाँ पे क्या होगा। पहला सही होगा, दूसरा सही होगा, तीसरा या फिर चौथा। तो पांचवे का राइट आंसर जो जाएगा हमारा यहाँ पे तीसरे के साथ जाएगा। आप लोगों ने ऊपर ही पहुँच पड़ा था, यहाँ पे जो सीएनजी होता है उससे कम मात्रा में कार्बन मोनोडाइऑक्साइड निकलता है। तो यहाँ पे देखिए वायुमंडल में जो प्रदूषण यहाँ पे प्रदूषण फैलती है यानी इसी के द्वारा होती है, ठीक है। तो राइट आंसर तीसरे के साथ जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने, कार्बन डाइऑक्साइड से नहीं जाएगा, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है मनुष्यों के द्वारा छोड़ी जाती है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए छठा क्या कर रहा है हमारा, यहाँ पे छठा करा है कि मोटर गाड़ी सर्वाधिक प्रदूषक उत्पन्न करती है। क्या करती है, चलते समय, खड़े रहते समय, तेज चलते हुए या फिर धीमे रहते हुए। तो छठे का राइट देखिए आप बता सकते हैं एकदम आसानी से, जो होता है मोटर गाड़ी सर्वाधिक प्रदूषण उत्पन्न कब करते हैं, ठीक है, उत्पन्न करते हैं, कब करते हैं, चलते समय करते हैं, खड़े रहकर करते हैं। खड़े रहेंगे तो कहाँ से प्रदूषण करेंगे, तेज चलेगी यानी चलेगा ही नहीं तो कैसे करेगी, धीमे चले चाहे तेज चले वो करेगा ही, लेकिन चालू रहना चाहिए, ठीक है। तो चलते समय क्या करता है, प्रदूषण उत्पन्न करती है, ठीक है। तो राइट आंसर यहाँ पे हमारा पहले के साथ जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं। देखिए कैसे प्रदूषण करते हैं, देखिए इस माध्यम से कर सकते हैं। अगर एक व्यक्ति है, ठीक है, एक व्यक्ति आप देख सकते हैं अगर यहाँ पे बाइक चल रही है तो उससे जो शोर शराबा होती है, ठीक है, आपके कानों पे क्या करता है, प्रभाव पड़ता है, आप बहरे भी हो सकते हैं और दिल के मरीज है तो वो मर भी सकता है और प्रदूषण तो अत्यधिक मात्रा में फैलती है, ठीक है, चाहे जैसे भी हो।
चलिए यहाँ पे देख लेते हैं, यहाँ पे सातवां क्या कर रहा है हमारा। सातवां ये कर रहा है कि निम्न में से कौन सा परिवहन सस्ता साधन है। देखिए सबसे सस्ता साधन क्या है, सड़क है, रेल है, राज या जल मार्ग है या फिर पाइपलाइन है। देखिए पाइपलाइन की बात कर रहा है, अगर यहाँ पे देखिए परिवहन की बात क्या है, ठीक है, अगर परिवहन की बात किया है तो हम पाइपलाइन के अंदर से होकर कैसे गुजर सकते हैं, नहीं गुजर सकते, तो ये हमारा गलत हो गया। सड़क, यहाँ पे देखिए परिवहन की बात किया है, ठीक है, परिवहन की बात किया है। परिवहन का मतलब ये नहीं कि आप चलें, परिवहन का मतलब ये है कि हमारे जो उद्योग धंधे हैं, सरकार की जो उद्योग है, उसका एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने का जो मार्ग है, सबसे सस्ता मार्ग क्या है, जल्दी से बताइए आप लोग, किसके द्वारा सरकार जो है या फिर कोई भी एक एक स्थान से दूसरे स्थान तक वस्तु पहुंचाई जा सकती है। तो देखिए यहाँ पे सड़क के द्वारा, ये तो आप अपने देश में ही कर सकते हैं, लेकिन दूसरे देश ले जाना हो तब कैसे करेंगे, ये तो हमारा गलत हो गया। रेल, यहाँ पे देखिए रेल द्वारा यात्रा कर सकते हैं, सामानों को एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुँचा सकते हैं, लेकिन एक दूसरे देश में अगर पहुँचाना हो, अगर जैसे मान लीजिए आपके जो यहाँ पे क्षेत्रीय हैं, जो आपके ज, आपके ज, आपके बॉर्डर से लगे हुए हैं जो देश हैं, वहाँ तक तो आप रेल मात्र पहुँचा सकते हैं, रेल उनके वहाँ तक पहुँचा जाते हैं, ठीक है। लेकिन अगर समुद्र के उस पार ले जाना हो, जैसे मलेशिया हो गया, अमेरिका हो गया, दक्षिणी यूरोप हो गया, वहाँ तक पहुँचाने के लिए तब क्या करेंगे, तब आप क्या करेंगे, यहाँ पे जल मार्ग का प्रयोग करेंगे। तो राइट आंसर जो जाएगा हमारा यहाँ पे जल मार्ग होगा। आइए देख लेते हैं। देखिए सरकार अधिकतर प्रयोग करती है अपने पोर्टों का, ठीक है, पोर्ट का अधिकतर करती है, जैसे एक देश से दूसरे देश में पहुंचाने के, जैसे ग्वालियर इराक में, ईरान में जो बना है, ठीक है, ग्वा-, ग्वालियर, और इसमें क्या होता है, देखिए सामानों को यहाँ पे क्रेन के माध्यम से उठाया जा रहा है, उठा के यहाँ पे इस पर रखा जा रहा है, रखने के बाद एक स्थान से दूसरे स्थान यानी एक देश से दूसरे स्थान पर आप ले जा सकते हैं, ठीक है। तो अधिक अधिक मात्रा में सबसे सुगम साधन यही है कि एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुँचाने में आपका यही यहाँ पे जल मार्ग, ठीक है। आइए देख लेते हैं यहाँ पे दूसरा क्या कर रहा है, आठवां हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा परिवहन साधन भारत में प्रमुख साधन, यहाँ पे देखिए परिवहन साधन भारत में प्रमुख साधन है कौन सा, सड़क परिवहन, रेल परिवहन, वायु परिवहन और यहाँ पे करा है पाइपलाइन, ठीक है। तो राइट आंसर हमारा आठवें का क्या होगा। देखिए अब बात क्या है वहाँ पे, देखिए ना तो देश का दिया था सातवें में, ना ही विदेश का दिया था, यहाँ पे भारत की बात किया है तो सबसे अधिक सड़क परिवहन हो सकता है, रेल परिवहन, वायु परिवहन हो सकता है या फिर पाइप। तो पाइपलाइन द्वारा तो आप एक स्थान से दूसरे स्थान तक जा नहीं सकते हैं। सड़क का भी प्रयोग कर सकते हैं लेकिन ये महँगा पड़ सकता है। लेकिन रेल जो पर हमारा यहाँ पे है, रेल परिवहन क्या होता है, आप बीस रुपये का टिकट लेके अब एक स्थान से दूसरे स्थान आसानी से कम किराए में पहुँच सकते हैं। तो राइट आंसर जो जाएगा हमारे यहाँ पे दूसरे के साथ जाएगा। आइए देख लेते हैं। देखिए ये भारतीय रेल है, ठीक है, भारतीय रेल दुनिया के सबसे अधिक व्यस्त रहने वाली रेल मार्ग है, ठीक है, और सबसे दूरी तक यहाँ पे चलने वाली भी रेल मात्र मार्ग है, ठीक है। इसमें क्या होता है, भारतीय जो रेल के डिब्बे होते हैं इसके पीछे जो बोगियाँ लगी होती हैं, ठीक है, इसमें व्यक्ति क्या आते हैं, ये बैठते हैं, ठीक है, उसमें दो कोच बने होते हैं, एक बना होता है लेडीज़ों के लिए, एक बना होता है जेंट्स के लिए। तो इसमें क्या होता है, इसमें बैठ के आप एक स्थान से दूसरे स्थान तक जा सकते हैं। और यहाँ पे देखिए मालगाड़ियाँ भी हैं, इसमें क्या होता है, सामानों की ढुलाई होती है एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुँचाने के लिए। तो आप जान ही गए होंगे रेल मात्र जो रेल मार्ग है बहुत ही सरल मार्ग है हमारे लिए। और यहाँ पे देखिए बात करा है अगर सस्ता था तो यहाँ पे महँगा भी आ गया है, ठीक है। तो देखिए बात कर रहा है कि नौवें का निम्न में से कौन सा एक परिवहन का सबसे महँगा साधन है। याद रखिएगा आज आप लोगों का सोलह में से आप लोगों का तेरह टारगेट रहेगा और सभी लोगों को बताना है कि आज उनका टारगेट कितना पूरा हुआ है, ठीक है। सबसे महँगा साधन क्या है? वायु मार्ग है, जल मार्ग है, सड़क मार्ग है, रेल मार्ग है। तो राइट आंसर क्या है? देखिए राइट आंसर जो जाएगा हमारा यहाँ पे देखिए पहले के साथ जाएगा वायु मार्ग। वायु मार्ग से जिसके पास उतनी आमदनी होगी वही जा सकता है, लेकिन रेल मार्ग से आप कम किराए किराए में भी पहुँच सकते हैं, सड़क मार्ग से आप पैदल भी जा सकते हैं, ठीक है। लेकिन वायु मार्ग में वही जा सकता है, रेल मार्ग से भी जा सकते हैं, जल मार्ग से भी जा सकते हैं, लेकिन सबसे महँगा जो होता है वायु मार्ग होता है एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने में, क्योंकि आप रेल जल मार्ग से एक स्थान से दूसरे स्थान जा सकते हैं लेकिन समय अधिक लगेगा। लेकिन वायु मार्ग से क्या करते हैं आप, यहाँ पे आपकी जो किराए हैं पाँच हज़ार से लेकर बीस हज़ार तक आपके किराए हो सकते हैं, एक लाख तक भी किराए हो सकते हैं। तो राइट आंसर जो जाएगा हमारा यहाँ पे पहले के साथ जाएगा। आइए देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे जो हमारा एयर इंडिया है ये हम मुसीबत की घड़ी में हमेशा खड़ा रहता है, ठीक है। ये क्या करता है, अपन एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुँचाने का ये जो वायु मार्ग है, वायु मार्ग के द्वारा ही आप इसमें बैठते हैं, ठीक है। ये फ्लाइट है, फ्लाइट में आप बैठते हैं, बैठने के बाद क्या करते हैं आप वहाँ, इसमें देखिए अधिक ऊंचाई पर उड़ने के बाद आपको एक ऑक्सीजन मास्क भी दिया जाता है। अगर अगर दुर्घटना के घड़ी में अगर कोई ऐसी स्थिति आ जाती है तो आपको ऑक्सीजन मास्क भी उपलब्ध कराया जाता है और एक स्थान से दूसरे स्थान तक जा सकते हैं। और बता दें कि आपके किराया जितना होता है इस वायुयान में, उसी के अनुसार आपको जो भी यहाँ पे सामान चाहिए खाने पीने के लिए आपको उपलब्ध कराया जा सकता है, ठीक है। आइए दसवें प्रश्न पे आगे बढ़ते हैं, देखते हैं दसवां प्रश्न हमारे यहाँ पे क्या कर रहा है। देखिए कह रहा है कि निम्न में से कौन सी एक भारत की सबसे ऊँची सड़क है। देखिए पहला कह रहा है दिल्ली, दिल्ली को मनाली से मिलाने वाली सड़क, दूसरा करा है जम्मू कस, जम्मू को कश्मीर श्रीनगर से मिलाने वाली सड़क, और तीसरा करा है कोलकाता से दार्जिलिंग में मिलाने वाली सड़क, चौथा करा है यहाँ पे कि मनाली को लेह से मिलाने वाली। देखिए यहाँ पे बात क्या है, सबसे लंबा नहीं पूछा है, ठीक है, सबसे ऊँचा पूछा है। अगर लंबा पूछता तो दिल्ली से मनाली हो सकता था, जम्मू कश्मीर श्रीनगर ये भी छोटा है लेकिन हो सकता है, कोलकाता से दार्जिलिंग हो सकता था, मनाली से यहाँ पे लेह हो सकता है। लेकिन यहाँ पे बात क्या क्या है, सबसे ऊँची, तो सबसे ऊँची जो जाएगी हमारी ना तो यहाँ पे पहली होगी ना दूसरी होगी ना तीसरी, यहाँ पे सबसे ऊँची जो होगी हमारी मनाली से लेह, ये क्या होती है बहुत ही ऊंचाई पहाड़ों को काट के बनाया गया है। आइए देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए क्या है कि यहाँ पे देखिए पहाड़ों के ऊपर काफ़ी ऊंचाई पे इसे काट के बनाया गया है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि यहाँ पे गिरने का भी डर होता है अधिक से अधिक। ये मनाली से लेह तक का रास्ता है, ठीक है, पहाड़ों एरिया, ये चीन से सटा हुआ है, ठीक है, चीन से सटा हुआ है, लद्दाख से सटा हुआ है, ठीक है, इसमें पहाड़ी एरिया अधिक है, इसलिए इसे बना। और बता दें कि इन्हें बनाने का कारण ये भी है कि इसे घुमावदार बनाया जाता है। याद रखिएगा कि घुमावदार इसलिए बनाया जाता है ताकि चढ़ाई में आसानी हो। अगर डायरेक्ट बनाएंगे तो आप यहाँ पे देखिए डायरेक्ट किसी चीज़ को बनाएंगे तो जितनी स्पीड से ऊपर जाएंगे उसके दुगने स्पीड से नीचे आ सकते हैं, इसीलिए इसे घुमावदार बनाया जाता है, ठीक है, घुमा ताकि आसानी से आप ऊपर चढ़ सकें। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने ग्यारहवें प्रश्न पे देख लेते हैं। ग्यारहवां प्रश्न हमारा यहाँ पे क्या कर रहा है, कह रहा है कि विश्व का सबसे लंबा रेल मार्ग कौन सा है। यहाँ पे करा है ट्रांस साइबेरियन, दूसरा करा है कैनेडियन, यहाँ पे से, से यहाँ पे पैसिफिक, और यहाँ पे तीसरा करा है कि ऑस्ट्रेलियन, यहाँ पे अंतर महाद्वीपीय और रेल मार्ग, और यहाँ पे तीसरा चौथा करा है काहिरा केपटाउन अंतर्राष्ट्रीय यहाँ पे अंतर महाद्वीपीय रेल मार्ग। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा, जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या होगा, पहला होगा, दूसरा होगा, तीसरा या फिर चौथा, सबसे लंबा रेल मार्ग कौन सा है। तो ग्यारह का जो राइट आंसर जाएगा हमारा यहाँ पे पहले के साथ जाएगा ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग, ठीक है। आइए इसके बारे में जान लेते हैं थोड़ा सा। देखिए यहाँ पे देखिए ट्रेन जो यहाँ पे देखिए ये क्या है, एशिया से लेके यूरोप तक, ठीक है, यूरोप तक ये रेल मार्ग है। और ये यहाँ पे देखिए ये रूस के क्षेत्र से निकला है, ठीक है, ये रूस का है, ठीक है, रूस से निकल कर, ये रूस से निकल कर एशिया से निकल के यूरोपीय महाद्वीप यानी कितने देशों को जोड़ते हुए जा रहा है। यहाँ पे देखिए कजाकिस्तान को लेके उस मास्को को लेके यहाँ पे या पाकिस्तान से लेके प्रेम यहाँ पे लेके ये सभी को लेके मास्को को लेके यहाँ पे यूरोप तक जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे, यहाँ पे देख लेते हैं थोड़ा सा। यहाँ पे ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग कहाँ, यहाँ पे कहाँ से कहाँ तक जाता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए पहला करा है कि लेनिन ग्रांड, ग्रांड से मास, मास्को तक, दूसरा करा है कि लेनिनग्राड से यहाँ पे चिलियाबिंस्क से, और तीसरा करा है कि लेनिनग्राड से यहाँ पे करा है कि इकुर्टस से, और चौथा करा है कि लेनिनग्राड से ब्लामी व्लादिवोस्टक तक। तो राइट आंसर क्या होगा जल्दी से बताइए, इसका राइट आंसर क्या होगा, पहला होगा, दूसरा होगा, तीसरा होगा, चौथा होगा, राइट आंसर क्या होगा हमारा, यहाँ पे कहाँ से कहाँ तक ये जाता है साइबेरियन रेल, पहला होगा, दूसरा होगा, तीसरा होगा, चौथा होगा। तो राइट आंसर जो बारहवीं का जाएगा हमारे यहाँ पे चौथे के साथ जाएगा, चौथा यहाँ पे लेनिनग्राड से व्लादिवोस्टक तक जाता है, ठीक है। चलिए आइए देख लेते हैं तेरहवां देख लेते हैं, तेरहवां हमारा क्या कह रहा है, ठीक है। वो देखिए जो सबसे बड़ा रेल मार्ग था वो एशिया से लेके यूरोप तक है, ठीक है, और रूस से निकल के वो, वो गया था आपके मास्को तक जा गया था। तो यहाँ पे देखिए क्या कह रहा है हमारा तेरह का यहाँ कह रहा है कि विश्व का विशालतम सड़क प्रणाली में भारत का स्थान चौथा है, यानी सबसे बड़े सड़क परिवहन में भारत का स्थान चौथा है, द्वितीय, प्रथम है, चतुर्थ है, तृतीय, कौन सा है जल्दी से बताइए, राइट आंसर हमारा क्या होगा। तेरह का राइट आंसर क्या होगा, तो तेरह का जो राइट आंसर होगा तेरहवें का हमारा यहाँ पे पहला होगा, द्वितीय स्थान है, ठीक है। द्वितीय कन्याकुमारी से आपका पता ही होगा कहाँ तक गया है, यहाँ पे जम्मू कश्मीर तक गया है, ठीक है।
तो राइट आंसर हमारा द्वितीय तक होगा। और यहाँ पे देख लेते हैं चौदहवां प्रश्न क्या करा है हमारा। देखिए यहाँ पे चौदह प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ पे देखिए करा है ये कि सड़कों की कुल लंबाई के आधार पर निम्नलिखित राज्यों में सही अवरोह क्रम कौन सा है। पहला करा है बिहार, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र है। दूसरा करा है महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, बिहार, तमिलनाडु। और तीसरा करा है महाराष्ट्र, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश और तमिलनाडु। और चौथा करा है कि उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार और राजस्थान। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा, जल्दी से बताइए राइट आंसर हमारा क्या होगा। तो यहाँ देखिए चौदह का जो राइट आंसर होगा हमारा यहाँ पे तीसरा होगा, महाराष्ट्र से उड़ीसा, उड़ीसा से उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश से तमिलनाडु। एक अवरोही क्रम में रखना, आरोही क्रम में नहीं रखना है, घटते क्रम में रखना है, ठीक है, बढ़ते क्रम में नहीं रखना है, ठीक है। तो देख लेते हैं आगे क्या कर रहा है हमारा यहाँ पे। देखिए सबसे लंबे राष्ट्रीय राजमार्ग में देखिए आप देखिए कन्याकुमारी से लेके श्रीनगर तक गया है हमारा, ठीक है, कन्याकुमारी से लेके श्रीनगर तक गया है। और बता दें कि इसमें देखिए यहाँ पे श्रीनगर भी आया है, ठीक है। और देखिए यहाँ पे ये सबसे बड़ी यहाँ पे राजमार्ग है, ये यही इसी के स्थान से हमारा जो है विश्व में द्वितीय स्थान रा, राजमार्गों के लिए रखा गया है, ठीक है। और दूसरा जो है एक यहाँ पे देखिए यहाँ पे कहा है कि यहाँ पे प्रभा यहाँ पे दिया है कि पर प्रधानदर से यहाँ पे लेके यहाँ पे लेके यहाँ पे गया है, यहाँ पे जोरदार, यानी आपके पश्चिमी यहाँ पे कहा है पूर्वी पूर्वी प्रदेश तक गया है, ठीक है, यहाँ पे उत्तरी से लेके पूर्वी तक गया है, ठीक है। तो राइट आंसर सॉरी यहाँ पे जो था हमारा यहाँ पे चौदहवें का जो राइट आंसर था तीसरा था। आगे देख लेते हैं यहाँ पे हमारा पंद्रहवां क्या करा है। देखिए पंद्रहवां ये करा है कि पक्की सड़कों की लंबाई की दृष्टि से भारत की अग्रिम राज्य क्या है, यानी पक्की जो सड़क है सबसे वहाँ पे देखिए जो राज्य है किस राज्य में सबसे ज़्यादा पक्की सड़कें पाई जाती हैं। पहला करा है महाराष्ट्र एवं तमिलनाडु में, दूसरा उत्तर प्रदेश एवं मध्य प्रदेश में, और यहाँ पे तीसरा करा है उड़ीसा एवं मध्य प्रदेश, और चौथा करा है गुजरात एवं राजस्थान। तो राइट आंसर क्या होगा हमारा, पहला सही होगा, दूसरा, तीसरा, चौथा। जल्दी से बताइए राइट आंसर हमारा क्या होगा। तो पंद्रहवें का जो राइट आंसर होगा हमारा पहला होगा, दूसरा होगा, तीसरा, चौथा। देखिए राइट आंसर जो जाएगा यहाँ पे हमारा पहले के साथ जाएगा महाराष्ट्र एवं तमिलनाडु में, ठीक है। आइए देख लेते हैं थोड़ा सा सोलहवां क्या कर रहा है हमारा यहाँ पे। देखिए सोलह का ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में राष्ट्रीय राजमार्गों का सबसे बड़ा तंत्र विद्यमान है, ठीक है। पहला आंध्र प्रदेश में, दूसरा मध्य प्रदेश में, तीसरा महाराष्ट्र में, चौथा करा है यहाँ पे उत्तर प्रदेश में। तो राइट आंसर क्या होगा जल्दी से बताइए, राइट आंसर सोलहवें का क्या होगा हमारा। और अपना टारगेट बताइएगा सोलह में से आप लोगों ने तेरह प्लस किया है या फिर ऊपर किया है, ठीक है। कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, सभी लोग बताइएगा। और इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में सभी लोगों को देना है और इसका आंसर आप लोगों को अगली क्लास चलाई जाएगी तो उसमें बता दें कि उसमें आप लोगों का नाम, नाम के साथ साथ, ठीक है, नाम के साथ साथ आप लोगों के उत्तर भी बताए जाएंगे और सभी लोग अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में देंगे। इसमें नहीं, जैसे ही क्लास खत्म होती है कमेंट बॉक्स में दीजिएगा कि यहाँ पे कहा है कि तंत्र विद्यमान है सबसे बड़ा राजमार्ग। यहाँ पे देखिए आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र या उत्तर प्रदेश, ठीक है। तो आप लोगों को बता दें कि यहाँ पे देखिए ये तंत्र हैं और इसकी स्क्रीनशॉट आप लोग लीजिएगा, ले लीजिएगा, नहीं तो आप लोगों को बता दें कि आप लोगों को क्या है कि उत्तर नीचे दिए गए हैं और ये पीडीएफ जल्दी ही पर आप लोगों को टेलीग्राम में मिल जाएगा। और बता दें कि जिन भाई बहनों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, नए हैं, तो जाके पहले सब्सक्राइब करिए parma Education channel को और लाइक करना ना भूलें और सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। तो आज के प्रश्न कैसे लगे एक बार उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर अपना उत्तर दीजिएगा और अपना फीडबैक बताइएगा कि किस तरह से और प्रश्न बनाए जाएँ, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही और अपना अच्छे से तैयारी करिए और नोट्स जरूर बनाते जाइएगा, ठीक है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।